Hlw friends, तो आज हम देखने वाले प्रथम कोटि की अभिक्रिया First order reaction एकदम आसानी से देखेंगे। इसका फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है, सब कुछ बहुत ज़्यादा आसान है, देख सकते हो पूरा फॉर्मूला होता है इसका। एकदम आसानी से इसको पूरा सॉल्व करेंगे और एक एक पॉइंट, एक एक स्टेप आपको आसानी से समझाएंगे, जिससे कि आपको एग्जाम में पूरे नंबर मिल सके, ठीक है, आपका एक भी नंबर नहीं कटेगा। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखना क्योंकि वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरा डिफिनेशन सही समझेंगे। तो चलो बात करते हैं प्रथम कोटि की अभिक्रिया First order reaction की। तो पहले इसकी परिभाषा पढ़ते हैं फिर आसानी से समझते हैं। कह रहा है वह अभिक्रिया मतलब वह रिएक्शन जिसकी दर या आप कह सकते हो वेग या आप इंग्लिश में कह सकते हो रेट, ठीक है, वह अभिक्रिया जिसकी दर, वेग या रेट अभिकारक की सांद्रता के अनुक्रमानुपाती या समानुपाती होती है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया कहलाती है। परिभाषा एकदम आसान है। वह अभिक्रिया जिसकी दर या वेग अभिकारक की सांद्रता के अनुक्रमानुपाती या कह सकते हो समानुपाती होती है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया कहलाती है, ठीक है। अभिकारक की सांद्रता, ये जो आपका D R upon D T लिखा है ये आपका वेग है। अभी आपको आसानी से समझाएंगे, केवल अभी देखो D R upon D T आपका क्या है, वेग। ये किसकी सांद्रता के अनुक्रमानुपाती होता है, अभिकारक की सांद्रता के। किसकी, अभिकारक की सांद्रता। तो ये जो आपका एक कोष्टक, ये जो डबल बड़े कोष्टक में आपका कुछ भी लिखा होता है तो उसकी सांद्रता में परिवर्तन होता है, ठीक है। तो अभिकारक की सांद्रता में परिवर्तन के समानुपाती होता है कौन, वेग। तो वेग की बात करें तो आप देखो उसकी बात बताते हैं, ठीक है। जैसे आपका यहाँ रिएक्टेंट होता है, आपको पता है कोई भी रिएक्शन होती है उसमें अभिकारक होता है, आर फॉर रिएक्टेंट मतलब अभिकारक, और पी से आपका उत्पाद बन जाता है प्रोडक्ट, ठीक है। तो दो ही चीज होती है, पहले रिएक्टेंट होता है फिर उससे उत्पाद बनता है। तो देखो जब रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनता है तो उस पर क्या होता है, जब धीरे धीरे रिएक्टेंट बनता है तो प्रोडक्ट तुरंत तो बन नहीं जाता, धीरे धीरे अपक्रिया होती है, ठीक है। तो जब धीरे धीरे अपक्रिया होती है, पहले रिएक्टेंट थोड़ा खर्च होगा जिससे थोड़ा प्रोजेक्ट प्रोडक्ट बनेगा, इसी प्रकार धीरे धीरे प्रोडक्ट बनता जाता है और पूरा प्रोडक्ट बाद में बन जाता है और रिएक्टेंट क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है एकदम। तो धीरे धीरे तो ये क्रिया होती है, धीरे धीरे तो खत्म होगा, ठीक है। तो ये बात होती है। तो आपको क्या पता चल रहा है इससे कि इसमें परिवर्तन हो रहा है। पहले अभिकारक ज़्यादा रहा होगा, मान लो दस था, फिर वो धीरे से घटा नौ हो गया, फिर आठ हो गया, सात हो गया, तो उसकी क्या हो रहा है, सांद्रता में क्या हो रहा है, उसके परिवर्तन हो रहा है। और इसी प्रकार पहले ये जीरो था, फिर वन टू, इसी प्रकार ये बढ़ता, जितना ये घट रहा है अभिकारक उतना ही उत्पाद बढ़ता चला जा रहा है, अभिकारक से उत्पाद बनता चला जा रहा है। तो देखो इसीलिए क्या हुआ, इसकी ये जो आपका D R upon D T है ये क्या परिवर्तन को दर्शा रहा है, डी बाई डी टी जो है आपका ये परिवर्तन को दर्शा रहा है, ठीक है। डी अपॉन डी टी जो है ये जहां पे भी आपको डी अपॉन डी टी लगेगा, कहीं पर भी लगेगा, तो आप क्या जान जाओगे कि परिवर्तन हो रहा है यहाँ पे। तो ये रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बन रहा है, तो इसमें क्या हो रहा है, परिवर्तन हो रहा है अभिकारक की सांद्रता पर, इसलिए क्या किया गया, D R upon D T लिखा गया, ठीक है। और ये तो हम वेग वाली परिभाषा में ही देख चुके हैं कि जो वेग होता है वो किसके समानुपाती होता है, अभिकारक की सांद्रता के, ठीक है। तो आपने अगर वेग स्थिरांक वाला वीडियो नहीं देखा तो आप जाके देख सकते हो। जो वेग होता है, वेग व्यंजक में भी हमने देखा है कि वेग जो होता है अभिकारक की सांद्रता के समानुपाती होता है, ठीक है। तो इतनी बात इस पे भी आप देख सकते हो। तो यही कहा गया प्रथम कोटि की अभिक्रिया में वह अभिक्रिया जिसकी दर या वेग अभिकारक की सांद्रता के समानुपाती होती है, दर या वेग अभिकारक की सांद्रता के समानुपाती होती है, उसे हम प्रथम कोटि के अभिक्रिया First order reaction कहते हैं, ठीक है। अब आगे देखो क्या करते हैं। देखो आपको पता है ये रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनने में टाइम लग रहा है, इसमें परिवर्तन होता है समय में। तो देखो अगर माना हमने टी बराबर जीरो, मतलब जब समय एकदम शून्य था तब उसका जो अभिकारक था, अभिकारक की सांद्रता जो थी उसको हमने माना ए, अभिकारक की जो सांद्रता है उसको हमने मान लिया ए। मतलब जब टी बराबर जीरो समय एकदम जीरो था, कुछ समय शुरू नहीं होता, तब अभिकारक, देखो मान लो जब टी बराबर जीरो तो अभी तो अभिक्रिया शुरू ही नहीं हुई है, तो उत्पाद तो बनेगा ही नहीं। टी बराबर जीरो पर आपका अभिकारक वही है, मान ला हमने अभिकारक ए है, ठीक है, और टी समय पश्चात मतलब टी बराबर टी में अभिकारक क्या हो गया, A minus X. A minus X का मतलब, मतलब जैसे पहले दस था फिर घटता चला गया सात छः, ठीक है, इसी प्रकार जब घटता चला गया तो x जो है आपका ये निकल चुका है उससे, मतलब x भाग जो है इसका अभिकारक का वो उत्पाद में बदल चुका है। x भाग क्या है, उत्पाद में बदल चुका है। मतलब दस में से अगर तीन निकाल दिए तो कैसे निकले, दस माइनस तीन हुआ होगा तब, दस माइनस सात हुआ होगा तभी तो। तो उसी प्रकार क्या हुआ कि जो आपका ए है, पहली सांद्रता ए थी, बाद में क्या हुआ जब धीरे धीरे अभिक्रिया हुई टी समय पश्चात क्या हुआ, एक्स भाग उसका निकल गया, किससे, ए से। एक्स भाग क्या हुआ, उत्पाद में बदल गया, एक्स भाग क्या हुआ, उत्पाद में बदल गया, इसलिए इसकी बाद में सांद्रता क्या होगी, ए माइनस एक्स। एकदम आसानी से समझ आ रहे हैं, ठीक है। तो इतनी बात समझ में आ गई। तो अब ये जो आर था, आर की जगह हमने क्या माना है, एक्स, ठीक है, क्यों ये जो आपकी D R upon D T क्या है, परिवर्तन को दर्शा रहा है, तो परिवर्तन कहाँ से कहाँ तक हो रहा है, हमने माना है एक्स तक, तभी तो ए माइनस एक्स लिखा है, तो एक्स तक परिवर्तन हो रहा है, तो इसीलिए क्या हो गया यहाँ पे D by D T X, ठीक है, D x upon D T को या D by D T X, ठीक है। तो ये क्या है, वेग, वेग है आपका, मतलब कि अभिकारक की सांद्रता परिवर्तन को दर्शा रहा है। ए माइनस एक्स क्या है, ये जो आपकी बाद वाली टी समय पश्चात सांद्रता हो गई, ठीक है। तो D x upon D T जो हो गया आप ए माइनस एक्स के समानुपाती, वही तो है, D R upon D T था, ठीक है, तो वही तो है। तो ए माइनस एक्स क्या है, टी समय बाद सांद्रता अभिकारक की, तो एकदम आसान है। आप देखो ये प्रोपोर्शनल लगा है, समानुपाती का चिन्ह लगा है, तो जब ये हटता है, जब ये हटता है कहीं पे भी आप इसको हटते देखोगे तो एक नियतांक जरूर आता है, एक कांस्टेंट जरूर आता है। तो ये देखो D x upon D T equal to K A minus X, जब ये समानुपाती का चिन्ह हटा, बराबर का चिन्ह लगा तो एक नियतांक आया जिसका नाम है के, इसको ही हम कहते हैं वेग स्थिरांक। क्या कहते हैं इसे, वेग स्थिरांक कहते हैं, रेट कांस्टेंट कहते हैं। तो इतना तो हम पहले वाले वीडियो पे भी देख चुके हैं, रेट कांस्टेंट कहते हैं, ठीक है इसे। तो इतनी बात होगी, आप देखते हैं आगे। तो अब आगे देखो हमने इतने तक तो निकाल लिया D x upon D T equal to K A minus X, ठीक है, यहाँ तक निकल गया। आप देखो यहाँ पे क्या दिख रहा है, के और ए माइनस एक्स क्या है, आपस में क्या है, गुणे में है, गुणे में है ना, आपको दिख रहा है ए माइनस एक्स क्या है, गुणे में। तो जब ये इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा। तो हमने क्या किया, इसको इधर ले लिया, भाग में ले लिया, ठीक।
इसको क्या किया हमने भाग में ले लिया तो d x upon a minus x और ये जो डी टी यहाँ भाग में था इसे उधर भेज दिया गुड़े में। मतलब इसको उधर गुड़े में भेज दिया और ये जो इधर गुड़े में था इसे भाग में भेज दिया, ठीक है? तो कोई दिक्कत नहीं ए माइनस एक्स इधर गुड़े में था, इधर आ गया भाग में और ये जो डी टी यहाँ था इसको वहाँ भेज दिया। मतलब इन दोनों की आपकी क्या की जगह को हमने चेंज कर दिया, ये कह सकते हो आप। D x upon a minus x कर दिया और के इंटू डी टी कर दिया, कोई दिक्कत नहीं। आप करते दोनों पक्षों में समाकलन, क्या करने वाले आप मेन काम करने वाले हैं, इतने तक तो आ गए। अब आगे आपको फॉर्मूला पाने के लिए क्या करना पड़ेगा, समाकलन करना पड़ेगा। हमने लिखा दोनों पक्षों में समाकलन करने पर, ये होता है आपका समाकलन का चिन्ह जिसे इंग्लिश में इंटीग्रेशन कहते हैं। तो integration d x upon a minus x equal to k integration d t. ये के हमने बाहर क्यों ले लिया, ऐसे क्यों नहीं लगाया? तो आप ऐसे भी लगा सकते हो, लेकिन आपको दूसरे पद में इसको ऐसे करना पड़ जाएगा। क्यों? क्योंकि के आपका कांस्टेंट है, समाकलन कांस्टेंट का नहीं होता। ये आप याद रखो, समाकलन कभी भी नियतांक का नहीं होता। मैथ वाले बच्चे जानते हैं कि समाकलन नियतांक का नहीं होता, ठीक है। तो हमने इस के को बाहर ले लिया इंटीग्रेशन डी टी। तो यहाँ तक तो समझ में आ गया, समाकलन किया integration d x upon a minus x equal to k integration d t. अब आगे भैया थोड़ी मैथ लगने वाली है, तो आप अगर बायो वाले हो तब भी आप आसानी से समझ सकते हो, मैथ वाले तो समझ ही जाएंगे। तो आप समझो, देखो यहाँ पे लिखा है integration d x upon a minus x, तो आपको एक फॉर्मूला याद करना पड़ेगा। Integration one upon x d x equal to होता है लॉग बेस में ई एक्स, ठीक है। मतलब जहां पे इंटीग्रेशन वन अपॉन एक्स लिखा होता है उसका समाकलन करना पड़ता है, तो उसका फॉर्मूला लॉग बेस में ई इंटू एक्स होता है। और यहाँ पे हमें उसी टाइप पे लिखा है, वहाँ एक्स है, यहाँ पे क्या है ए माइनस एक्स, तो उसी टाइप पे है ना, इसीलिए यहाँ यही फॉर्मूला लगेगा, इसीलिए आपको बताया है। अगर आप इस टाइप से लिखोगे एग्जाम में कि चूंकि integration one upon x d x equal to log base में ई इंटू एक्स, तो उसे एग्जामिनर को भी लगेगा कि हाँ लड़के में कुछ दम है, वो जानता है कुछ इसके बारे में, ठीक है। तो उससे क्या होंगे, आपके नंबर कोई काट नहीं सकता, ठीक है। तो ये अगर आपने लिख दिया तो अच्छा लगेगा, ठीक है, क्योंकि ये, ये पूरा आप कोष्टक में लिख सकते हो, ठीक है। तो ये बात होगी। आप देखो जब लॉग बेस में ई इंटू एक्स होता है तो देखो जब इसका करेंगे तो क्या आएगा, लॉग बेस में ई एक्स की जगह इसमें क्या है ए माइनस एक्स, तो ए माइनस एक्स हो गया। लेकिन यहाँ पे एक्स था, यहाँ पे ए माइनस एक्स है, तो आपको कुछ नहीं करना, बस इतना याद रखो यहाँ पे जो माइनस है आपको यहाँ पे शुरुआत में लगा देना है, बस कुछ नहीं करना, बस ये जो माइनस है इसको शुरुआत में लगा देना है। तो माइनस लॉग बेस में ई ए माइनस एक्स हो गया, कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक, कुछ नहीं था, एक्स था यहाँ पे, यहाँ पे ए माइनस एक्स था, तो उसी प्रकार जैसे इसका फॉर्मूला होता है लॉग बेस में ई ए माइनस एक्स, तो वही था, बस यहाँ पे आपको ये ए माइनस एक्स है ना, तो इस एक्स का आपको माइनस लगाना पड़ जाएगा, बस ये बात है। आप इधर का देखो कैसे करेंगे, जब आप एक फॉर्मूला और याद रखो जहां पे इंटीग्रेशन डी एक्स लिखा हो, मतलब यहाँ पे कुछ ना लिखा हो, वन, जब कुछ नहीं लिखा होता तो वन माना जाता है, तो वन का समाकलन जिसके पद, पक्ष, जिसके पद में कर रहे हो वही होता है एक्स। जैसे एक्स डी एक्स कर रहे हो तो एक्स आ जाएगा, डी टी कर रहे हो तो टी आ जाएगा, डी वाई कर रहे हो तो वाई आ जाएगा, डी टी कर रहे थे इसलिए टी आ गया, एकदम आसान। तो लॉग बेस में e a minus x k t plus c. अब भैया ये सी कौन आ गया, इस सी जो होता है इस ये कांस्टेंट होता है किसका, समाकलन का, ठीक है, समाकलन नियतांक कह सकते हो, समाकलन कांस्टेंट कह सकते हो, ठीक है। तो ये होता है एक कांस्टेंट। आप अगर समाकलन का सवाल लगाओगे तो आपको उसमें क्या करना पड़ेगा भैया, ये कांस्टेंट लिखना पड़ेगा, ठीक है? नहीं तो क्वेश्चन गलत हो जाता है। अगर आप मैथ में हो तो आपको अगर ये कांस्टेंट नहीं लगाओगे तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा, ठीक है? अब ये कांस्टेंट आ चुका है, अब इस कांस्टेंट को भैया ये मेन आदमी यही है जो डिस्टर्ब कर रहा है इस फॉर्मूले को हमें लाने में। तो क्या करना पड़ेगा, इस कांस्टेंट का हमें मान निकालना पड़ेगा। तो देखो हम क्या करेंगे आगे, हम यहाँ पे देखो जब टी बराबर ज़ीरो पर अभिकारक की सांद्रता लिखेंगे, टी बराबर ज़ीरो पर क्या हुआ था, ए था, ठीक है, टी बराबर ज़ीरो पर सांद्रता क्या थी, ए। तो हमने यहाँ पे क्या रखा, टी बराबर ज़ीरो। तो टी बराबर जब ज़ीरो हो जाएगा, जब समय ज़ीरो है तो समय ज़ीरो तो अभिकारक केवल ए ही तो होगा, ए माइनस एक्स तो होगा नहीं, क्योंकि अभी तो एक्स मतलब एक्स क्या था, अभिकारक से जो उत्पाद थोड़ा बहुत बन गया था वही तो एक्स की मात्रा थी। तो अभी तो एक्स होगा नहीं, क्योंकि टी बराबर ज़ीरो में हमने क्या देखा था, यहाँ पे टी बराबर ज़ीरो में हमने देखा था कि आर क्या था, केवल ए। तो, तो यहाँ पे ए माइनस एक्स तो होगा नहीं, इसलिए एक्स की जगह हमने रख दिया ज़ीरो, इस एक्स की जगह हमने रख दिया ज़ीरो और इस टी की जगह भी ज़ीरो, क्योंकि टी बराबर हमने ज़ीरो रखा है। तो यहाँ से सी का मान निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस लॉग ई ए, ठीक है, लॉग बेस में ई ए, क्योंकि ये तो ज़ीरो हो गया, तो माइनस लॉग बेस में ई ए और ये सी आपका इधर बचा, के इंटू ज़ीरो क्या हो जाएगा, ज़ीरो, तो कोई दिक्कत नहीं। यहाँ से सी का मान निकल गया कितना, माइनस लॉग बेस में ई ए, ठीक है, कोई आसान एकदम, माइनस लॉग बेस में ई ए, ठीक है। आप देखो आगे क्या करते हैं, यहाँ जब हम सी का मान निकाल चुके हैं, ये आ गया आपका सी का मान, तो इस सी के मान को हम क्या करेंगे, यहाँ पे रख देंगे, तो कितना हो जाएगा, माइनस लॉग बेस में E A minus X equal to क्या था, के टी, के टी लिख दिया, और ये जो माइनस लॉग बेस में ई इंटू ए सी की जगह रख दिया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ तक देख सकते हो, सी की जगह माइनस लॉग बेस में ई इंटू ए। अब यहाँ तक तो हम लगा चुके हैं, आप क्या करते हैं, अब आगे का प्रोसेस आएगा। आप देखो थोड़ा सा और बचा है, एकदम आसानी से आ जाएगा अभी। तो देखो इतने तक तो आ गया, अब इधर माइनस का है ये, अगर हम इधर ले ले तो ये प्लस का हो जाएगा, इतना तो आसान है एकदम, आप जानते हो। ये माइनस का लिखा हुआ इधर, इधर कर लोगे तो प्लस का आ जाएगा, ये माइनस वाले को हमने इधर भी बुला लिया भैया कि आ जाओ तुम, तो इधर ये माइनस का था, इधर आ गया प्लस में, ठीक है, तो प्लस में आ गया। जब प्लस में ये आ गया और पूरा चीज़ वही लिखा है, माइनस लॉग बेस में E A minus X equal to K T, ठीक है। अब भैया यहाँ पे फिर थोड़ी सी मैथ का एक फॉर्मूला आएगा जिसका नाम है चूंकि log m minus log n equal to log m upon n. ये एक लॉग की प्रॉपर्टी होती है, लॉग का एक गुणधर्म होता है कि log m minus log n, ठीक है, जहाँ पे आपको log m minus log n का फॉर्मूला आपका एक होता है, अगर आपको कहीं पर भी मिलता है तो आप उसकी जगह लॉग एम अपॉन एन लिख दोगे। यहाँ पर भी वही है, एम की जगह ए है, एन की जगह ए माइनस एक्स है, तो इसीलिए यहाँ पे ये फॉर्मूला आपको बताया जा रहा है log m minus log n equal to log m upon n होता है, ठीक है। तो ये फॉर्मूला आपको इसीलिए बताया जा रहा है। तो देख सकते हो ए की जगह ए को हमने क्या माना, एम, एन किसको माना, ए माइनस एक्स को, एन किसको माना, ए माइनस एक्स को, तो एम की जगह लिख दिया ए, एन की जगह क्या लिख दिया, ए माइनस एक्स, और इक्वल टू के टी था, के टी हो गया, ठीक है। मतलब log m minus log n equal to होता है लॉग एम अपॉन एन, तो एम की जगह ए हो गया, एन की जगह ए माइनस एक्स, एकदम आसान है, केवल यही फॉर्मूले पे रख देना है, ठीक है। इक्वल टू आ गया के टी, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब क्या करना है, यहाँ से हमें के का मान निकालना है, क्योंकि प्रथम कोटि अपक्रिया के लिए हमें वेगी स्थिरांक निकालना है। तो यहाँ से के का मान निकालना है, तो टी यहाँ पे गुणे में इधर आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, भाग में, तो टी को इधर भेजेंगे तो वन अपॉन टी हो जाएगा। तो वही चीज़ कर दिया k equal to one upon T, और जो बाद में ये वाला इतना था लॉग बेस में E A upon A minus X. तो यहाँ तक एकदम आसान था।
के इक्वल टू के, यहाँ से के का मान निकाला, one upon T log base में E A upon A minus X, यहाँ तक आराम से आ गया। आप क्या करेंगे, आप यहाँ पे एक चीज़ और लगेगा, यहाँ पे लिखेंगे चूंकि लॉग बेस में E into X equal to two point three zero three log base में टेन एक्स, मतलब कि जहाँ पर आपको बेस ई दिखा, जहाँ पर आपको बेस ई दिखेगा, बेस में यहाँ मतलब बेस ये होता है, यहाँ पे लॉग के नीचे ई लगा होता है, ठीक है। जहाँ पे ई लगा और उसको आपको लॉग में टेन में बदलना है तो उसमें टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री का गुणा करना पड़ता है। तो यहाँ लॉग बेस में ई इंटू एक्स होता है तो उसको two point three zero three log base में टेन एक्स लिखना पड़ता है। तो यहाँ पे टू पॉइंट ये लॉग बेस में ई और ये इतना आपका एक्स की जगह है, तो वही है आपका कि हमें लॉग बेस में टेन में बदलना है, तो हमने क्या किया, इसमें टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री का कर दिया, क्या गुणा कर दिया, टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री का हमने क्या कर दिया, गुणा कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या कर दिया हमने, लॉग बेस में ई को लॉग बेस में टेन में बदलने के लिए टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री का गुणा कर दिया। एकदम आसानी से आप निकाल चुके हो फॉर्मूला, कुछ नहीं किया, लॉग बेस में ई को लॉग बेस में टेन में बदलने के लिए टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री का गुणा कर दिया, तो k equal to two point three zero three upon T log base में ten A upon A minus X, यही आपका है प्रथम कोटि अपक्रिया के लिए व्यंजक, ठीक है। प्रथम कोटि अपक्रिया का व्यंजक हम आसानी से निकाल चुके हैं, देख सकते हो प्रथम कोटि अपक्रिया का व्यंजक निकल आया k equal to two point three zero three upon T log base में ten A upon A minus X. किया क्या, बस थोड़ा बहुत जगह मैथ के फॉर्मूला लगे हैं, इन फॉर्मूले को आप एक जगह लिख लेना क्योंकि ये आपके आगे भी किसी किसी में काम आएंगे, ठीक है। अभी जब द्वितीय कोटि तृतीय कोटि निकालोगे, द्वितीय कोटि अपक्रिया के लिए व्यंजक, तृतीय कोटि अपक्रिया के लिए व्यंजक, तो ये फॉर्मूले आपको काम आ सकते हैं, ठीक है। ये आपके जितने फॉर्मूले इनको लिख लिया करो क्योंकि ये फिजिक्स में भी काम आएंगे, chemistry में भी काम आएंगे अगर आप बायो के हो तो। मैथ वालों को तो कोई दिक्कत नहीं, उनको तो याद ही होगा, ठीक है। तो बात थी ये प्रथम कोटि अपक्रिया की, एकदम आसानी से हम आखिरी तक पहुंच गए, इसके फॉर्मूले को हम आसानी से निकाल पाएँ। तो जब आप इसकी एक दो बार प्रैक्टिस करोगे एकदम आसान लगेगा आपको, ठीक है। तो भाई अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। Okay, thanks for watching this video.